अब भी अनुपमा के ससुराल में मेहंदी का जशन चल रहा है और क्या बात है इस मेहंदी के फंक्शन में अनुज ने भी एकदम हीरो वाली एंट्री मारी अब अनुज और अनुपमा को इतना करीब देख वन राज भला कैसे चुप रह सकता है घरवालों के बीच उसने ताना मारा तो वहीं दूसरी और अंश ने देखिये अपनी दादी के हाथ पर मेहंदी से अनुज का नाम लिख दिया अब ये सिचुएशन बहुत ही ओकवर्ट हो गई अनुज और अनुपमा के लिए मचे क्या सकता है